हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो स्टूडेंट, आज ये जो video लेकर के आया हूँ मैं, इस video में हम मल्टीप्लिकेशंस ऑफ algebraic टर्म के बारे में डिस्कस करेंगे। ये इसमें छोटा सा एक इंट्रोडक्शन पार्ट रहेगा, फिर हम एक टॉपिक इसमें डिस्कस करेंगे। तो इस टॉपिक में मैं बेसिकली बताऊंगा कि ये जो मल्टीप्लिकेशंस ऑफ algebraic टर्म है, बीजगणितीय पद का गुणा जो है, इसमें हम कौन-कौन सा टॉपिक कवर करेंगे और कैसे करेंगे। तो इस video को थोड़ा ध्यान से देखिएगा। देखिए, इसमें हम टोटल छः पार्ट को डिस्कस करेंगे। छः पार्ट का मतलब है कि छः पार्ट है ना, छः video. तो इसमें जो इस video में हम डिस्कस करेंगे ये पहला वाला पार्ट, लेकिन मैं पहले आपको सारा बता देता हूँ कि ये है क्या। देखो, पहले पार्ट में multiplications of monomial to monomials, मतलब मोनोमियल को हिंदी में कहते हैं एक पद, ठीक है। तो एक पद का एक पद से गुणा देखेंगे इसमें। दूसरा है मोनोमियल टू बाइनोमियल, ठीक है। बाइनोमियल को हिंदी में कहते हैं द्विपद, यानी कि दो पद जिसमें हो, ठीक है। तो यहाँ पर हम एक पद का दो पद से गुणा देखेंगे। मोनोमियल टू ट्राइनोमियल, ठीक है, इसमें हम एक पद का तीन पद से गुणा देखेंगे। बाइनोमियल टू बाइनोमियल्स, अब हमारा थोड़ा सा द्विपद का द्विपद से गुणा देखेंगे इस फोर्थ पार्ट में video के। फिर हम बाइनोमियल्स का ट्राइनोमियल्स, यानी कि द्विपद का तीन पद से गुणा देखेंगे। मतलब हम इसमें क्या है कि एक ऐसा रहेगा एक्सप्रेशन जिसमें दो पद रहेंगे और उसका multiplication कराएंगे एक ऐसा टर्म जिसमें तीन पद रहेंगे। इसके बाद हम देखेंगे पॉलिनोमियल टू पॉलिनोमियल, जिसमें मतलब तीन से ज़्यादा रहेंगे, चार टर्म, पांच टर्म। तो बेसिकली इसमें जो video है हमारा वो छः पार्ट में आएगा। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मैं इसकी एक PLAYLIST क्रिएट कर दूंगा, साथ ही साथ एक video के डिस्क्रिप्शन में मैं link दे दूंगा, आप आराम से उस videos को जा करके देख सकते हैं। तो आज मैं चलिए पहला टॉपिक शुरू करता हूं। तो आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा multiplications of monomials to monomial, मतलब कि एक पद से एक पद का गुणा। अब देखो, एक पद का मतलब होता है, एक टर्म का मतलब होता है कि प्लस माइनस साइन आया हो, ठीक है। क्या आया हो? प्लस माइनस साइन आया हो। तो यहाँ पर मैं कोई एग्जाम्पल ले लेता हूँ। जैसे मान लीजिए हमारे पास कोई एग्जाम्पल है, उसमें बोला गया है मल्टी मल्टीप्लाई Four x square y square by six z square y cube, ठीक है। अब देखो आपको कैसे पता चलेगा कि ये एक ही पद है, ये मोनोमियल है। तो ध्यान से देखो, यहाँ पर एक प्लस साइन है, वो लिखा नहीं है, बाकी इस टर्म के बीच में कोई भी प्लस या माइनस साइन नहीं है। जो टर्म होता है उसको आसानी से हम प्लस या माइनस साइन के साथ सेपरेट करते हैं। तो यहाँ पर छोड़ करके इसमें और भी कहीं पर साइन नहीं है, तो मतलब ये एक टर्म है। इसी प्रकार से इसमें भी कोई प्लस या माइनस साइन आपको नहीं दिख रहा है अलग से, तो ये भी क्या है, एक मोनोमियल है। तो इसका multiplication हम कैसे करेंगे वो देख लेते हैं। सॉल्यूशन वी हैव, तो हमारे पास सबसे पहले है four x square y square, आप चाहो तो इसको ब्रैकेट में लिख लो या फिर ऐसे ही लिख लो मल्टीप्लाई साइन लगा के, six z square y cube. अब आपको मैं बता दूं कुछ पॉइंट्स जिनके बेसिस पर आप मल्टीप्लाई कराओगे। देखो सबसे पहली बात तो आपको साइन कंसीडर करना है कि साइन किसका क्या है और साइन को मल्टीप्लाई कराना है। दूसरे नंबर पे आपको कोफिशिएंट देखना है, ठीक है, कि कोफिशिएंट क्या आएगा। फिर तीसरे नंबर में आपको वेरिएबल्स देखने हैं कि सेम वेरिएबल सेम वेरिएबल के साथ आए, ठीक है। और फिर फोर्थ नंबर पे आपको पावर देखनी है, उनकी घात देखनी है, ठीक है। साइन का मतलब होता है चिन्ह, ठीक है, कोफिशिएंट का मतलब होता है गुणांक, और वेरिएबल का मतलब होता है चर, और पावर का मतलब होती है घात। तो सबसे पहले हमारा देखो इन्हीं को पॉइंट को हम कंसीडर करेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या देखना है, साइन देखना है। अब यहाँ पे कोई भी साइन नहीं लिखा है, यहाँ पे भी कोई साइन नहीं लिखा है, तो दोस्तों जहाँ पे कोई साइन नहीं लिखा होता है वहाँ पे प्लस होता है, ये बात आपको पता होगा। तो मतलब यहाँ पे भी प्लस है, यहाँ पे भी प्लस है, तो अगर आप प्लस इंटू प्लस करोगे तो क्या आंसर आएगा, प्लस आएगा। लेकिन मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले आप ऐसे ब्रैकेट लगा लो। अभी ये देखो प्लस फोर है ना, तो इसका साइन और कोफिशिएंट एक साथ ले लो, प्लस फोर इंटू ये प्लस सिक्स है तो यहाँ पर प्लस सिक्स ले लो। अब प्लस लिखा नहीं जाता है तो मैंने भी नहीं लिखा है। इसके बाद एक ब्रैकेट लगाओ, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला, वेरिएबल, तो देखो यहाँ पर तीन वेरिएबल हैं, एक ये, एक ये, एक ये, ठीक है, यानी कि एक्स, वाई और जेड। तो सबसे पहले आप एक ब्रैकेट में एक्स एक्स को रखो, दूसरे ब्रैकेट में आप वाई वाई को रखो, और तीसरे ब्रैकेट में आप जेड को रखो। तो यहाँ पर केवल एक ही एक्स है, तो इसके लिए मुझे ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं है, एक्स स्क्वायर हम ऐसे ही राइट कर लेंगे, ठीक है, इंटू। अभी देखो वाई यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, तो इसको ब्रैकेट में राइट कर लो, y square into y raise to the power three, ठीक है। अभी जेड स्क्वायर भी एक ही है तो इसको ऐसे लिख लो। इतना काम अगर आपने कर लिया, मतलब कुछ भी नहीं है, आपको सबको थोड़ा आसानी से खोल देना है। अब देखो पावर तो सबकी से मतलब जो जैसे दिया था वैसा आपने लिख लिया। अब अगले स्टेप में आपको इसे सिंप्लीफाई करना है। तो देखो फोर सिक्स कितना होता है, ट्वेंटी फोर, ठीक, एक्स स्क्वायर एक ही है तो एक्स स्क्वायर। अभी देखो वाई स्क्वायर है और वाई क्यूब है, मल्टीप्लिकेशन में जो पावर होते हैं किसी भी वेरिएबल के, किसी भी चर की जो घात होती है वो जुड़ जाती है, यानी कि ऐड हो जाती है। तो यहाँ पर टू है और यहाँ पर कितना है थ्री, तो टू प्लस थ्री कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, यानी कि y raise to the power five. इसी प्रकार से यहाँ पर जेड स्क्वायर अकेला है तो जेड स्क्वायर राइट कर देंगे। तो इस मल्टीप्लिकेशन का ये आंसर होगा। आप इसको राइट कर लीजिए, फिर दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने राइट कर लिया होगा। इस बार कोई छोटा एग्जाम्पल लेते हैं जिससे आपको और आसान लगे समझने में, और इस बार प्लस माइनस भी ले लेते हैं। जैसे यहाँ पर हो गया हमारे पास two x y by three y square x, यहाँ पर ये माइनस हो जाएगा, ठीक है, two x y by minus three y square x, इससे हमें मल्टीप्लाई करना है। तो देखो क्या करेंगे, कुछ नहीं, अभी आप ऐसे राइट कर लीजिए two x y multiply by minus three y square x. मैंने कहा कि पहले स्टेप में आपको साइन देखना होता है, साइन डिफरेंट है तो कोफिशिएंट के साथ राइट कीजिए। देखो सबसे पहले इसका क्या है, प्लस टू, तो टू ही लिखेंगे, प्लस टू नहीं लिखेंगे, इन टू। ये देखो माइनस थ्री है तो इसको माइनस थ्री के साथ लिखेंगे, एक ब्रैकेट में हो गया कोफिशिएंट कोफिशिएंट। अब वेरिएबल राइट करते हैं, यहाँ पर इंटू साइन, यहाँ पर देखो एक वेरिएबल एक्स है और यहाँ पर भी एक वेरिएबल एक्स है तो इंटू एक्स। अब इस ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे। इसके बाद हम इस वाई के लिए ब्रैकेट लगाएंगे तो यहाँ पर एक वाई है और यहाँ पर वाई स्क्वायर है, ठीक है। अब देखो plus two into minus three, plus into minus minus two three जा सिक्स। यहाँ पर क्या होगा, देखो इस ब्रैकेट में x raise to the power, देखो कुछ लिखा नहीं है लेकिन वन है, ठीक है, कुछ लिखा नहीं है मतलब पावर वन है, तो एक एक्स की पावर इसके, एक एक्स की पावर इसके दो हो जाएगी, यानी कि x raise to the power two. अब यहाँ पर देखो y के पावर वन है और यहाँ पर y के पावर टू है, तो y के पावर कितनी हो जाएगी, थ्री। y के पावर वन लिखा नहीं है लेकिन है, ठीक है, तो यहाँ पर y, वन प्लस टू कितना हो जाएगा, y raise to the power three. तो इस प्रकार से इन टोटल का मल्टीप्लिकेशन कितना आ गया, minus six x square y cube. इसी प्रकार से एक और लेते हैं एग्जाम्पल, मल्टीप्लाई Minus four z square x by three x z, ये भी माइनस में रहेगा, ठीक है। इस बार दोनों माइनस माइनस ले लेते हैं, minus four z square x minus three x z, इनसे हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखो साधारण सी बात है, जब हम इनका मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो सबसे पहले हम साइन कोफिशिएंट के साथ कंसीडर करेंगे एक ब्रैकेट में। यहाँ पर माइनस फोर है, देखो पिछली बार प्लस था तो प्लस हमने नहीं लिखा क्योंकि प्लस लिखने की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन इस बार माइनस है तो माइनस लिखना पड़ता है। तो माइनस फोर इंटू यहाँ पर कितना है, माइनस थ्री, माइनस थ्री। अब एक बात मैं आपको यहाँ पर बता दूं, जो साइन होता है वो सिर्फ कोफिशिएंट के साथ राइट कीजिए, यानी कि नंबर के साथ राइट कीजिए। वेरिएबल जो होंगे इनका साइन से कुछ भी लेना देना नहीं रह जाएगा, तो कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। तो जब हमने साइन यहाँ पर फोर, माइनस फोर लिख लिया और साइन और वैल्यू कोफिशिएंट यहाँ पर माइनस थ्री लिख लिया, तो अब हम वेरिएबल लिखते हैं। देखो एक वेरिएबल एक्स है और एक वेरिएबल जेड है, तो अल्फाबेट के अकॉर्डिंग पहले एक्स आता है फिर जेड आता है। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे एक्स इंटू, यहाँ पे भी एक्स है तो इसको एक्स, फिर जेड आ गया तो जेड स्क्वायर इंटू जेड, ठीक है। अब आगे क्या होगा, देखो minus multiply by minus become plus, यानी कि माइनस इंटू माइनस क्या होता है, प्लस होता है। फोर थ्री जा ट्वेल्व। अब देखो प्लस लिखने की जरूरत नहीं होती है, पहले मैं लिख देता हूँ minus into minus plus, four three जा twelve. X into x, x के पावर वन है, एक्स के पावर वन है। जब आपको सिंगल एक्स देखने को मिले तो एक एक्स दो एक्स, आप सीधे सीधे ऐसे राइट क्या करो, एक्स स्क्वायर। यहाँ पर z raise to the power two है और जेड के पावर वन है, ठीक है। तो यहाँ पर दो और एक कितना हो जाएगा, तीन, जेड के पावर तीन, यानी कि जेड के घात तीन। प्लस लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमें प्लस कहीं भी ना लिखा हो तो पता चलता है कि वो प्लस है, और प्लस कहीं भी लिखा नहीं जाता आगे पहले, ठीक है। तो इसका ये आंसर हुआ स्टूडेंट्स, आप इसको राइट कर लीजिए एक बार, फिर हम कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो को पॉज करके इसको राइट डाउन कर लिया होगा। ये भी आप राइट डाउन कर लीजिए, मैं इसको भी मिटा देता हूँ, कुछ बड़ा एग्जाम्पल लेते हैं, है ना। अब जैसे देखो अभी तक हमने दो मोनोमियल लिए थे, मान लो तीन मोनोमियल आ जाए, चार मोनोमियल आ जाए, तब क्या करोगे? तब भी आपको ऐसे ही करना है, कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है। जैसे यहाँ पे बोला हो example, multiply following term, और आपको दिया हो two x y z comma three x square y comma four y z x, है ना, जेड स्क्वायर कर लीजिए। और यहाँ पर किसी को माइनस कर लेते हैं तो हम इसको माइनस कर लेते हैं, ठीक है। पहले हम प्लस पे ही देखते हैं, इसी को माइनस पे भी देखेंगे। तो ये हो गया हमारे पास, हमने अपनी तरफ से एग्जाम्पल लिया है, ये कहीं पर मिलेगा नहीं आपको। इस एग्जाम्पल में हमें मल्टीप्लाई कराना है following term two x y z comma three x square y comma four y z square x. इनको हमें क्या कराना है, मल्टीप्लाई कराना है, यानी कि गुणा कराना है। तो हम यहाँ पर लिख लेंगे सोल्यूशन, वी हैव, देखो यहाँ पर two x y z multiply sign लगा लेंगे, थ्री एक्स स्क्वायर वाई और फिर मल्टीप्लाई साइन लगा लेंगे four y z square x. इसको हमें मल्टीप्लाई कराना है। मैंने आपको बताया कि सबसे पहले साइन कंसीडर करो और कोफिशिएंट कंसीडर करो, तो मैं कोफिशिएंट के साथ साइन को कंसीडर कर रहा हूं। देखो एक ब्रैकेट लगाइए आप, यानी कि ब्रैकेट ओपन, ये प्लस टू है, प्लस लिखते नहीं है तो सिंपली टू राइट कर देंगे इनटू, ये भी प्लस थ्री है तो प्लस लिखने की जरूरत नहीं है, ये प्लस फोर है तो ये भी लिखने की जरूरत नहीं। एक ब्रैकेट में हमने सबके कोफिशिएंट उनके साइड के साथ राइट कर दिए। अब हम दूसरा ब्रैकेट ओपन करेंगे दूसरे वेरिएबल के लिए। अब देखो यहाँ पर तीन वेरिएबल है, x y z. Alphabetical order में आपको चलना है, उसमें सबसे पहले एक्स आता है तो आप यहाँ से लिख लो एक्स, फिर यहाँ पर है एक्स स्क्वायर और फिर यहाँ पर है एक्स, ठीक है। अब अगले वेरिएबल के लिए ब्रैकेट लगा लो जो कि है वाई, तो यहाँ पर है आपका वाई, ठीक है, यहाँ पर भी है आपका वाई और फिर यहाँ पर भी है आपका वाई, ठीक है। फिर तीसरे वेरिएबल जेड के लिए लगा लो आप ब्रैकेट जेड, यहाँ पर जेड नहीं है, यहाँ पर जेड स्क्वायर है। तो इस प्रकार से हमने लिख लेना है। सब कुछ लिखने में ही है, अगर आपने लिख लिया तो बाकी काम आपका आसान हो जाएगा। अब इसको मैं हटा लेता हूँ, ये इसलिए लिखा जाता है ताकि कंफ्यूजन ना हो, पेंसिल से आप कर सकते हो। तो देखो अभी इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो टू थ्री जा सिक्स, सिक्स फोर जा twenty four, x raise to the power one, x raise to the power two, x raise to the power one, तो two plus one three plus one four, यानी कि x raise to the power कितना आ जाएगा फोर। अभी यहाँ पर एक्स के पावर वन है, देखो यहाँ पर वन है, यहाँ पर वन है, यहाँ पर वन है, तो वन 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 थ्री हो जाएगा, y raise to the power three. इसी प्रकार से z raise to the power one और z raise to the power two, one plus two कितना होगा थ्री, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा जेड के पावर थ्री, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा twenty four x raise to the power four, y raise to the power three, z raise to the power three. इस प्रकार से हम मल्टीप्लाई करेंगे, ये इसका आंसर होगा। आप इसको राइट डाउन कर लीजिए।
तो इस बार हम माइनस साइन लेके देखते हैं इसी में कि अगर माइनस साइन होता तब क्या आता। देखो अगर माइनस साइन होता तो कुछ नहीं, सिर्फ और सिर्फ साइन बदलता, ठीक है। कैसे वो मैं बताता हूँ। जैसे मान लो मैं इसका साइन माइनस कर ले रहा हूँ, ठीक है, two x y z minus three x square y four y z square x. तो इसका जब मैं multiplication कराऊंगा तो यहाँ पर हो जाएगा two x y z into minus three x square y और into four y z square x. अब यहाँ से सबसे पहले आपको कोफिशिएंट को उनके साइन के साथ मल्टीप्लाई कराना है। तो एक कोफिशिएंट यहाँ पर है प्लस टू, तो इसको आप ऐसे ही राइट कर लीजिए। दूसरा है माइनस थ्री और फिर तीसरा है फोर। फिर अगर हम x की बात करेंगे तो यहाँ पर एक x है, यहाँ पर एक एक्स स्क्वायर और यहाँ पर x, ठीक है। तीसरे वेरिएबल की बात करें अगर हम सेकंड वेरिएबल की, तो y है, तो इसमें भी y है और इसमें भी y है। अगले की बात करें तो यहाँ पर z है, एक z into z square, ठीक है। तो ये हमें है, इनको हमें मल्टीप्लाई कराना है। तो जो भी साइन बदलते हैं वो यहाँ पे बदलते हैं। देखो अब यहाँ पर आपको एक ही माइनस साइन दिख रहा है, ठीक है, यहाँ पर प्लस है और यहाँ पर भी प्लस है, तो प्लस इंटू माइनस माइनस, फिर माइनस इंटू प्लस माइनस। और दूसरा तरीका मैं ये बताता हूँ कि अगर multiplication इस प्रकार से हो और उसमें जो माइनस की संख्या है कि माइनस कितनी बार आया है वो ऑड हो, तो जो साइन आएगा वो माइनस आएगा। जैसे यहाँ पर माइनस एक बार आया है, एक बार आने का मतलब ये ऑड है, तो यहाँ पर साइन माइनस होगा। अगर ये दो बार आया होता तो मतलब ये इवन है, तो माइनस जो होता वो प्लस होता, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो माइनस साइन आ जाएगा। टू थ्री जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, अभी एक्स के पावर वन और एक्स के पावर टू थ्री हो जाएगा, अगेन एक्स के पावर वन एक्स के पावर फोर हो जाएगा। यहाँ पर वन और वन वन यानी कि वाई के पावर थ्री हो जाएगा और वो भी जेड के पावर कितना हो जाएगा थ्री। तो फाइनली इसका जो आंसर बनेगा वो बनेगा twenty four x raise to the power four, y raise to the power three, z raise to the power three, ठीक है। तो ये हमारा आंसर होगा अगर माइनस होता तब। तो उम्मीद करता हूँ कि इस video में मैं आप लोगों को समझा पाया होऊंगा। और अगर आपको कुछ डाउट रह गया है इस पर्टिकुलर टॉपिक से, एक पद से एक पद का गुणा यानी कि मोनोमियल टू मोनोमियल multiplication, तो आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, मैं उसका सॉल्यूशन आपको दूंगा। अगले video में जो मिलेगा वो आपको multiplication of monomial to binomial मिलेगा। तो video अगर अच्छा लगा है तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।